नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में सरकारी स्कूल के परीक्षा पैटर्न में हुआ बदलाव। Bihar से Ayodhya जाना हुआ अब और आसान। बाल श्रम मुक्त कराने के लिए चलेगा विशेष अभियान। Bihar सरकार ने जनप्रतिनिधियों से मुलाकात के लिए अधिकारियों को दिया आदेश। टेस्ट मैच में छक्कों का अर्धशतक लगा सकते हैं रोहित शर्मा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BPSC के शिक्षकों को 10 March तक ज्वाइन करने का मौका। Bihar लोक सेवा आयोग की ओर से शिक्षकों की भर्ती ली गई है और दूसरे चरण में भर्ती शिक्षकों को स्कूल ज्वाइन करने और काउंसलिंग के लिए 10 March तक का समय दिया गया है। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग ने इसे लेकर आदेश जारी किया है। माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव ने कहा है कि शिक्षक 10 March के बाद स्कूलों को ज्वाइन नहीं कर पाएंगे। मालूम हो कि इससे पहले अभ्यर्थियों को 29 फरवरी तक का समय दिया गया था। इस समय में अब बढ़ोतरी की गई है। इसका कारण है कि अलग अलग जिलों में शिक्षकों ने योगदान नहीं दिया होगा तो स्कूलों को ज्वाइन वो कर सके। Bihar से Ayodhya जाना हुआ अब और आसान। Bihar के लोगों के लिए अच्छी खबर है, यहाँ से Ayodhya जाना अब और आसान होने वाला है। पटना से लखनऊ होते हुए Ayodhya के लिए वंदे भारत ट्रेन का परिचालन किया जाएगा। इसका ट्रायल रन पूरा हो चुका है। पटना जंक्शन से पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन तक ट्रायल रन किया गया है। पटना जंक्शन से ये ट्रेन डीडीयू के लिए रवाना की गई और इसमें इसे दो घंटे सात मिनट से अधिक का समय लगा। ट्रेन के ट्रायल के लिए दो टीटीई की ड्यूटी लगी थी और इनके अलावा इलेक्ट्रिकल और कैरेज विभाग से संबंधित अधिकारियों और कर्मियों की भी ड्यूटी लगाई गई थी। ट्रायल के दौरान ट्रेन को सुरक्षित पाया गया है। मुख्यमंत्री Nitish kumar ने एमएलसी चुनाव के लिए किया नामांकन। Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar ने एमएलसी चुनाव के लिए नामांकन दाखिल किया है। मालूम हो कि उन्होंने चौथी बार Bihar विधान परिषद के सदस्य के लिए नामांकन दाखिल किया। वहीं उनका निर्विरोध चुने जाना तय है। इस मौके पर जदयू सांसद ललन सिंह, अशोक चौधरी, विजेंद्र यादव समेत कई वरिष्ठ नेता मौजूद रहे और इनके अलावा डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा भी यहां मौजूद थे। सीएम Nitish kumar के अलावा जदयू की ओर से खालिद अनवर ने भी पर्चा दाखिल किया है। मालूम हो कि एमएलसी की 11 सीट खाली हो रही है और इसके लिए नामांकन की प्रक्रिया जारी है। नामांकन करने की आखिरी तारीख 11 March है। वहीं 21 March को चुनाव के लिए मतदान होगा। बाल श्रम मुक्त कराने के लिए चलेगा विशेष अभियान। Bihar को बाल श्रम मुक्त कराने के लिए विशेष अभियान चलेगा। श्रम संसाधन विभाग द्वारा यह अभियान चलाया जाएगा। इस काम के लिए श्रम संसाधन विभाग पंचायत के प्रतिनिधियों की भी मदद लेगा। इसे लेकर Bihar के उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा ने अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की है। इसमें यह पाया गया है कि पटना, गया, औरंगाबाद, मुजफ्फरपुर, औरंगाबाद, जहानाबाद सहित कई जिलों में बाल श्रमिकों की संख्या अधिक है। वहीं कई बार विभाग की ओर से बाल श्रम के खिलाफ अभियान चलाया जाता है, लेकिन ये उपयोगी साबित नहीं होता है। इस कारण बाल श्रम उन्मूलन का कार्य राज्य स्तर पर सक्रियता से किया जा रहा है।
Bihar में सेना का एयरक्राफ्ट हुआ हादसे का शिकार। Bihar में सेना का एक एयरक्राफ्ट हादसे का शिकार हो गया है। जानकारी के अनुसार ओटीए के दौरान यह हादसा हुआ। सेना के चौपर में अचानक तकनीकी खराबी आ गई थी। इस कारण ये गया जिले में स्थित कंचनपुर गांव के एक खेत में जा गिरा। सेना के एयरक्राफ्ट में सवार एक महिला और पुरुष पायलट दोनों ही सुरक्षित है। हालांकि इस घटना के कारण ग्रामीणों में अफरा तफरी का माहौल हो गया था। लोगों की भीड़ घटनास्थल पर जमा हो गई। ग्रामीणों ने ही दोनों पायलट को एयरक्राफ्ट से बाहर निकाला। दोनों पूरी तरीके से सुरक्षित है। वहीं पायलटों ने इस पूरी घटना की जानकारी ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी को दी और उसके बाद अधिकारी मौके पर पहुंचे। वो हादसे का शिकार हुए एयरक्राफ्ट को अपने साथ कैंप में लेकर गए हैं। Bihar में सरकारी स्कूल के परीक्षा पैटर्न में हुआ बदलाव। Bihar में सरकारी स्कूलों के परीक्षा पैटर्न में बदलाव हुआ है। अब हर जिले का अपना अलग प्रश्न पत्र होगा। विभाग ने 18 March से होने वाली परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी है। आपको बता दें कि ये परीक्षा 21 March तक चलेगी। प्राथमिक और मध्य विद्यालय में होने वाली कक्षा एक से आठ तक की परीक्षा की तैयारी जारी है। प्रश्न पत्र और उत्तर पुस्तिका की छपाई के लिए टेंडर जारी कर दिया गया है और हर जिले के लिए अलग अलग टेंडर जारी हुआ है। वहीं अब सरकारी स्कूलों में भी अंक की जगह बच्चों को ग्रेड दिया जाएगा। आपको बता दें कि छात्र और छात्राओं के फेल होने के जिम्मेदार उनके शिक्षक होंगे। इस कारण स्कूलों के शिक्षक कमजोर बच्चों को पढ़ाने में व्यस्त है। स्वास्थ्य विभाग ने सौ से अधिक नर्सिंग कॉलेजों की मांगी जांच रिपोर्ट। Bihar के निजी नर्सिंग कॉलेजों की जांच रिपोर्ट मांगी गई है। पिछले डेढ़ साल के अंदर मान्यता प्राप्त कॉलेजों की जांच की बात कही गई है। दरअसल स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने अरवल, मुंगेर, मधेपुरा, शिवहर और खगड़िया को छोड़कर तैंतीस जिलों के डीएम को पत्र लिखा है और इसके पंद्रह दिनों के अंदर एक सौ उन्नीस नर्सिंग संस्थानों की जांच की बात कही गई है। जिन जिलों के नर्सिंग कॉलेजों की जांच की जानी है उनके डीएम को पत्र भेजा गया है और इसमें सबसे अधिक पटना जिले के इक्कीस नर्सिंग संस्थान शामिल है। आपको बता दें कि निजी क्षेत्र में संचालित चिकित्सा शिक्षा संस्थानों की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए सरकार द्वारा समय समय पर जांच करने की बात कही गई है। Bihar सरकार ने जनप्रतिनिधियों से मुलाकात के लिए अधिकारियों को दिया आदेश। Bihar सरकार ने जनप्रतिनिधियों से मुलाकात करने को लेकर अधिकारियों को आदेश दिया है। इस संबंध में सभी डीएम वरीय पैच इस संबंध में सभी डीएम वरीय पुलिस अधीक्षक और पुलिस अधीक्षकों को पत्र लिखा गया है। उन्हें जनप्रतिनिधि और विधायकों से मिलने के लिए सप्ताह में एक दिन का समय तय करने के लिए आदेश दिया गया है। संसदीय कार्य विभाग के अपर मुख्य सचिव ने इन्हें जनप्रतिनिधियों के मुलाकात के लिए समय देने से संबंधित आदेश दिए हैं। आपको बता दें कि सभी विधायकों और सांसदों से जनप्रतिनिधियों के साथ शिष्टाचार से पेश आने की बात कही गई है।
Bihar में चार दिनों में बयालीस लाख से अधिक लोगों का बना Ayushman card. Bihar के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने ये जानकारी दी है कि राज्य में पिछले चार दिनों में बयालीस लाख से अधिक लोगों का Ayushman card बनाया गया है। आपको बता दें कि डिप्टी सीएम ने बताया है कि जिनको पीएम मोदी का पाँच किलो अनाज मिल रहा है, उन्हें मोदी नीतीश सरकार का पाँच लाख का इलाज मुफ्त में मिलेगा। कुल 607 सरकारी और 344 गैर सरकारी अस्पताल को मुफ्त इलाज के लिए सूचीबद्ध किया गया है। वहीं करीब 9 लाख लोगों को अब तक मुफ्त में इलाज मिल चुका है। इसके 800 करोड़ रुपए से अधिक का खर्च आया है और प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना से कई लोगों को लाभ मिला है। अंतर्राष्ट्रीय महिला शराब तस्कर गैंग की छह महिला तस्कर गिरफ्तार। Bihar के पटना गया फोर लेन पर नदौल के पास पुलिस ने अंतर्राज्यीय महिला शराब तस्कर गैंग की छह महिला तस्कर को गिरफ्तार किया है। एक्साइज पुलिस ने चेकिंग के दौरान इन्हें गिरफ्तार किया। इनके पास से 102 लीटर की कई कंपनियों की विदेशी शराब की बरामदगी हुई है। एक्साइज सुपरिटेंडेंट संजय कुमार की ओर से इस मामले में जानकारी दी गई है। उन्होंने बताया कि ये सभी महिला अंतर्राज्यीय गैंग से जुड़ी हुई है। वहीं ये सभी पटना सिटी की रहने वाली है। मालूम हो कि ये महिलाएं शराब की डिलीवरी किया करती थी। इन्होंने मुगल सराय में शराब को खरीदा था और उसके बाद वो रेल मार्ग से गया पहुंची और गया से बस के द्वारा पटना आई थी। इस दौरान पुलिसकर्मियों ने इन्हें गिरफ्तार कर लिया है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन पहुंची Bihar. केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन Bihar पहुंचे हैं। इस दौरान पटना एयरपोर्ट पर उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने उनका स्वागत किया। जयप्रकाश विश्वविद्यालय परिसर में होने वाले लाभार्थी सम्मेलन में शामिल होने के लिए केंद्रीय वित्त मंत्री छपरा पहुंची है। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बयान पर निर्मला सीतारमन ने कहा है कि ऐसे व्यक्ति जो कई दशकों से राजनीति में रहे और राज्य के सीएम भी रहे हों, उनके द्वारा ऐसा बयान देने से लोग निराश होते हैं। वहीं भाजपा ने उन्हें करारा जवाब दिया है। पूरा देश पीएम मोदी को अपना परिवार मानता है। मालूम हो कि जेपी परिसर में केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा एक हजार तीन सौ उनचास करोड़ बावन लाख रुपए के ऋण का वितरण करना निर्धारित है। राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह का विदेश दौरा। सीएम Nitish kumar के अलावा राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह भी विदेश दौरे पर जाने वाले हैं। 7 March से ये दो दिवसीय विदेश दौरे पर हंगरी जाएंगे। इस दौरान ये तीन सदस्यीय प्रतिमंडल का नेतृत्व करेंगे। उपसभापति के साथ राज्यसभा के दो अन्य सदस्य डॉक्टर अशोक वाजपेयी और सेवानिवृत्त लेफ्टिनेंट जनरल डीपी वत्स भी विदेश दौरे पर जाएंगे। अपनी यात्रा के दौरान ये नेशनल असेंबली के उपाध्यक्ष इस्तवान जैकब से मुलाकात करेंगे और इनके अलावा हंगरी भारत संसदीय मैत्री समूह से भी ये मुलाकात करेंगे। आपको बता दें कि हंगरी भारत संसदीय मैत्री समूह पीटर सेरेसनीज के नेतृत्व में हंगेरियन नेशनल असेंबली में होने वाला है।
बीजेपी नेताओं पर Rohini Acharya ने बोला हमला। लालू यादव की बेटी Rohini Acharya ने भाजपा के नेताओं पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि भाजपा के नेता सोशल मीडिया पर खुद को मोदी का परिवार बता रहे हैं, लेकिन सिर्फ सोशल मीडिया पर ऐसा कहने से काम नहीं चलेगा। उन्हें जन्म प्रमाण पत्र में भी पिता के नाम की जगह लिखवाना होगा। मालूम हो कि Rohini Acharya ने सोशल मीडिया पर पीएम नरेंद्र मोदी समेत भाजपा के नेताओं को अपने निशाने पर लिया। इन्होंने अपने एक्स अकाउंट पर अपने नाम के साथ मोदी का परिवार जोड़ा है। दरअसल लालू यादव ने जनविश्वास रैली में पीएम नरेंद्र मोदी के परिवार पर सवाल उठाया था और उसके बाद बीजेपी नेताओं ने सोशल मीडिया पर मोदी का मोदी का परिवार कैंपेन शुरू किया है। पूर्व एमएलए anant singh ने खुद को बताया मोदी का परिवार। पूर्व एमएलए anant singh ने खुद को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर मोदी का परिवार बताया है। मालूम हो कि जनविश्वास रैली में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने नरेंद्र मोदी के परिवार पर सवाल खड़ा किया था और उसके बाद भाजपा ने इसके खिलाफ अभियान छेड़ दिया है। भाजपा मोदी मेरा परिवार का कैंपेन चला रही है और इसी बीच पूर्व विधायक anant singh ने भी खुलकर नरेंद्र मोदी का समर्थन किया है और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपना बायो चेंज कर लिया है। उन्होंने खुद को मोदी का परिवार बताया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर anant singh की पत्नी नीलम देवी ने भी अपना परिचय बदल लिया है और अपने नाम के साथ मोदी का परिवार जोड़ लिया है। टेस्ट मैच में छक्कों का अर्धशतक लगा सकते हैं रोहित शर्मा। भारत और इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की टेस्ट सीरीज चल रही है और इसका पांचवां और आखिरी मैच सात मार्च को हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में खेला जाएगा। उसमें टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा के पास शानदार मौका है। वो विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में पचास छक्के लगा सकते हैं। वो इस रिकॉर्ड से अभी मात्र एक कदम ही दूर है। इस रिकॉर्ड को पूरा करने के बाद वो ऐसे पहले भारतीय बन जाएंगे जिन्होंने टेस्ट मैच में पचास छक्के लगाए हों। वहीं टेस्ट मैच में पचास छक्कों का रिकॉर्ड अब तक इंग्लैंड के टेस्ट कप्तान स्टोक्स के पास है। उन्होंने चौवालीस मैचों की इक्यासी पारियों में अठहत्तर छक्के लगाए हैं। हालांकि रोहित शर्मा इस रिकॉर्ड को हासिल करने से महज एक कदम ही दूर है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोग में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश श्रीदेव, शिवनंदन कुमार, सादुल्ला पालवी, इंद्रदेव कुमार, पंकज कुमार, मंजय कुमार, रवि कुमार राम, आयुष राज, गोनर शर्मा, संघर्ष कुमार, अखिलेश कुमार, शंभू कुमार, वेद प्रकाश सिंह, रजनीत मिश्रा, पंकज कुमार, नौशाद राजा, वरुण कुमार, लक्ष्मी मेहता, पवन सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार भाजपा नेताओं द्वारा सोशल मीडिया अकाउंट पर नाम के साथ मोदी का परिवार लिखने से क्या एनडीए को राजनीतिक लाभ मिलेगा? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद।